नमस्कार प्यारे बच्चों, देखिए राजस्थान जीके के बहुत ही शानदार एवं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एवं नए क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आ गए हैं। ध्यानपूर्वक आपको वीडियो को देखना है क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन आपकी आने वाली एग्जाम बीएसटीसी 2024 के लिए सारे के सारे क्वेश्चन यहीं से पूछे जाने वाले हैं, इसलिए मिस नहीं करनी है क्लास। और लास्ट में ये कमेंट करके ज़रूर बताना है कि कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं। तो पहला क्वेश्चन बताइएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान में किसका इस्तेमाल किया गया था? घी का इस्तेमाल किया गया था। बताओ भाई, श्रीनाथ जी मंदिर नाथ द्वारा या भंडासा का जैन मंदिर बीकानेर, सांवलिया जी का मंदिर चित्तौड़गढ़, रामेश्वर सॉरी झामेश्वर महादेव मंदिर उदयपुर। इसका आंसर क्या हो जाएगा कि जहां पर पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया था, तो देखिए ये भंडासा का जो जैन मंदिर है ना बीकानेर के अंदर, इसमें किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी द्वारी कहाँ पर पड़ता है? बताओ भाई, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी द्वारी नागौर में, बूंदी में, बीकानेर में, झालावाड़ में। देखिए बूंदी के अंदर पड़ता है, ये आपको ध्यान रखना है। एक चौरासी खंभों की छतरी भी यहाँ पर है बूंदी के अंदर। मैथरन किस जिले की प्रसिद्ध लोक कला है? मैथरन के बारे में कौन कौन से बच्चे जानते हैं? जोधपुर की, चूरू की, बीकानेर की, उदयपुर की। तो बताओ मैथरन किस जिले की प्रसिद्ध लोक कला है? तो मैथरन आपकी जो बीकानेर का जिला है ना आपकी, तो ये उसकी है भाई। ठीक है, बीकानेर आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपकी करनी माता जी का भी मंदिर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। देशनोक बीकानेर के अंदर जो चूहों की देवी के रूप में जानी जाती है। ठीक है, सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? भाकर, बोराट, गिरबा या फिर सांगलिया। सिरोही क्षेत्र की जो पहाड़ियाँ होती हैं उनको स्थानीय भाषा में जैसे बोला जाता है इस प्रकार से, जैसे कि हमारे यहाँ पर जो छोकड़े का पेड़ होता है, तो मतलब जो पेड़ होता है ना, तो काफ़ी जगह उसे जांटी बोला जाता है। और ये इसी तरीक़ा से अलग अलग नाम होते हैं, अलग अलग जगह होती हैं जो। ठीक है, चलिए तो देखिए सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? भाकर कहा जाता है, याद रखना है आप लोगों को। ठीक है, वो खेजड़ी का वृक्ष होता है जिसे छोकड़ा भी बोला जाता है, जांटी भी बोला जाता है, अपनी अपनी वो तो भाषा होती है। निम्नलिखित में से कौन से जिले में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? निम्नलिखित में से कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है एक तो गंगानगर है, बीकानेर है, जैसलमेर है और बाड़मेर है। ऑप्शन नंबर ए याद रखना है आप लोगों को। और आप लोग कमेंट करते रहे, बातें कोई नहीं करेगा, शेयर भी कर दीजिए आप लोग अपने अपने मित्रों को। बनास नदी पर कौन सा बांध है भाई? रामगढ़ बांध, मेजा बांध, बीसलपुर बांध या फिर जवाई बांध। बनास नदी पर कौन सा बांध है? तो बनास नदी पर जो बीसलपुर बांध है ना, ये आपको ध्यान रखना है, बीसलपुर बांध बनास नदी पर आपका है। ठीक है, चलिए पार्वती अरावली पर्वतमाला, ये अच्छा क्वेश्चन है कि देखिए अरावली पर्वतमाला दक्षिणी पश्चिम में राजस्थान के किस जिले में प्रारंभ होकर उत्तर पूर्व तक जाती है? जालोर, उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही। आंसर क्या होगा? सिरोही। आप लोगों को बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन लगाना है, ऑप्शन नंबर डी।
देखिए वनस्थली विद्यापीठ डिम्ब विश्वविद्यालय किस जिले में है? जयपुर में, अजमेर में, टोंक में, सवाई माधोपुर में। तो देखिए ये कहाँ पर पड़ता है? ये सवाई माधोपुर के अंदर पर, सॉरी टोंक के अंदर पड़ता है, जिसे अपन नवाबों की नगरी के नाम से भी जानते हैं। कौन कौन से बच्चे जानते हैं? किस विश्वविद्यालय का नाम पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है? बताओ भाई कौन से विश्वविद्यालय का नाम बदला जा रहा है? ठीक है, तो वो राष्ट्रीय आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलो एक क्वेश्चन है कि जोधपुर की स्थापना किसके जरिए की गई थी भाई? ठीक है, अगला देख लें, ग्रेट इंडियन वर्टज किसे कहते हैं? बताओ भाई जल्दी जल्दी। कुर्जा पक्षी को, साइबेरियन सारस को, गोडावन को, चिंगारा को, चिंकारा को। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं? तो देखिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहते हैं आपके गोडावन को। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट आंसर होगा, गोडावन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से कहते हैं भाई। ठीक है, चलो भाई देखिए चूरू में ताल छापर क्यों प्रसिद्ध है? किस लिए ताल छापर प्रसिद्ध है चूरू के अंदर? इसका आंसर बताइएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, मुझे पता है अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दो। नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि डेली की डेली आप लोगों के लिए B S T C P T E T C E T के लिए क्लास बड़ी उत्तम रहने वाली है। तो 8 पी एम पर आप लोग जुड़ जाए करें और देखा करें ऐसी शानदार शानदार क्लास। चूरू में ताल छापर की प्रसिद्ध है, अरे जो काले हिरन के अभ्यारण्य के लिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट आंसर होगा। संतरा उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का नागपुर किसे कहा जाता है? गंगानगर को, बांसवाड़ा को, कोटा को या झालावाड़ को? संतरा उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का नागपुर किसको कहा जाता है? तो राजस्थान का नागपुर कहा जाता है झालावाड़ को। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी एकदम राइट आंसर होगा झालावाड़। राजस्थान में भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान कहाँ है? जल्दी जल्दी बताओ, राजस्थान में भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान कहाँ है? बीकानेर में, जोधपुर में, बाड़मेर में, जयपुर में। तो ये कहाँ पर है? भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान जयपुर के अंदर पड़ता है। अच्छा, जयपुर में एक मेला लगता है गधों का, जिसे आप जानते हो, तो कौन सी जगह पर लगता है आप हमें कमेंट करके बताएं। ठीक है, चलो देखिए सवाई माधोपुर में चौथ का बरवाड़ा किस खनिज के लिए जाना जाता है? चौथ का बरवाड़ा कौन से खनिज के लिए जाना जाता है? सीसा जस्ता की खान के लिए, टंगस्टन की खान के लिए, अभ्रक की खान के लिए या फिर स्लेट की खान के लिए? तो देखिए ये आपका सीसा एवं जस्ता की खान के लिए जाना जाता है यह। ठीक है, चलो राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ से होता है? पाली, बीकानेर, हनुमानगढ़, भीलवाड़ा। कपास का सर्वाधिक उत्पादक है जो, ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान रखना भाई, कपास का सर्वाधिक उत्पादक कहाँ पर होता है? ठीक है, ये आपका हनुमानगढ़ के अंदर होता है। ठीक है, कपास जो सबसे ज्यादा होता है, रुई अपन उसे बोलते हैं, तो वो हनुमानगढ़ में।
किस किले के लिए कहा गया था कि अन्य सब किले कैसे हैं भाई, नंगे हैं, जबकि यह बख्तरबंद है? चित्तौड़ का किला, आमेर का किला, रणथंभौर का किला, कुंभलगढ़ का किला, ठीक है। कि अन्य सब किले कैसे हैं भाई, आ, किस किले के बारे में कहा गया कि अन्य सब किले नंगे हैं जबकि यह बख्तरबंद है? तो देखिए रणथंभौर का जो किला है इसके बारे में ये कहा गया है। और एक वो भी है कि जीवन में सफल होने के लिए ना प्यारे बच्चों आपको लड़ना पड़ेगा। और देखिए परिस्थितियां ना आती हैं, लेकिन हमें परिस्थितियों से लड़ना है और जीतना है। जो आपका लक्ष्य है ना उस लक्ष्य को भेदना है, ठीक है। एक बार अपना निशाना तान के तो देखो, लक्ष्य अवश्य मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, मरु महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो मरु महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है मरु महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? जैसलमेर में, ठीक है। तो मरु महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? जैसलमेर, आप लोगों को याद रखना है भाई, ठीक है। राजस्थान का खजुराहो निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? दिलवाड़ा मंदिर को, रणछोड़ मंदिर को, किराड़ू मंदिर को, भंडदेवरा मंदिर को। राजस्थान का खजुराहो निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? ठीक है, तो ये कहा जाता है आपका जो किराड़ू का मंदिर है ना, इसको कहा जाता है राजस्थान के खजुराहो, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। राजस्थान के सरस्वती विद्यालयों में छात्र छात्राओं को स्वास्थ्य एवं स्वच्छता संबंधी संदेश देने के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है? बताओ भाई, संदेश देने के लिए स्वास्थ्य मित्र योजना, स्वास्थ्य चेतन योजना, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना या मुख्यमंत्री पंचायत अभियान। बताओ भाई, नंबर उन्नीसवें का आंसर स्वास्थ्य मित्र योजना, एकदम परफेक्ट वाला एक क्वेश्चन है। और ऑप्शन नंबर क्या लगा लेना, ए आप लोगों को बिल्कुल याद रखना है इसका, ठीक है। समझ में आ रहा है ना सब कुछ? बिल्कुल। कैरी बात की ओढ़ने की जनजाति की स्त्रियों में लोकप्रिय है। देखिए जाट महिलाएं, आदिवासी महिलाएं, ब्राह्मणी महिलाएं या फिर राजपूत महिलाएं। बताओ केरी बांध की ओढ़नी के लिए कौन कौन जानते हैं? ये आप लोगों का क्या होगा भाई, आदिवासी महिलाएं, ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट आंसर होगा, आदिवासी महिलाएं। निम्नलिखित में से कौन खेतड़ी झुंझुनू आए थे? इनमें से कौन आए थे भाई खेतड़ी झुंझुनू? देखिए राजा राम मोहन राय या ईश्वर चंद्र विद्याधर, स्वामी विवेकानंद। बताओ भाई खेतड़ी झुंझुनू कौन आए थे? खेतड़ी झुंझुनू तो स्वामी विवेकानंद आए थे भाई, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी एक बार राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी करके। निम्नलिखित में से किसे मरुभूमि की कोकिला कहा जाता है? गबरी देवी को, मांगी बाई को, बन्नो बेगम को, अल्लाह जलाबाई को। मरुभूमि की कोकिला किसको कहा जाता है? ये आपकी जो अल्लाह जलाबाई है ना, इसको मरुभूमि की कोकिला कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या लिख लेना है, डी आप लोगों को राइट आंसर लगा के रखना है। करौली क्षेत्र में केला देवी की आराधना में गाए जाने वाला गीत। देखिए करौली क्षेत्र में केला देवी की आराधना में जो गीत गाया जाता है, बताओ, लांगुरिया, हिंडो, इंडोनी या फिर लावनी। करौली क्षेत्र में केला देवी की आराधना में तो एक ही गीत गाया जाता है, लांगुरिया। याद रखना है आप लोगों को क्योंकि एग्जाम में सीधा सीधा आएगा।
चुनाई का कार्य करने वाले को क्या कहा जाता है? ये अच्छा क्वेश्चन है भाई। चिम, चिक, चिजेरा या फिर चिकोरा। जल्दी चिकोरो। चुनाई का जो कार्य करते हैं उनको क्या बोला जाता है? उनको चिजेरा बोला जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी पता है ना आप लोगों को। खेतों में जुताई के बाद भूमि को समतल करने के लिए फेरे जाने वाला मोटा पार्ट क्या कहलाता है? चावा, चाहड़, चावर या चांदोरोनो। खेतों में जुताई के बाद भूमि को समतल करने के लिए फेरे जाने वाला मोटा पार्ट क्या कहलाता है? ठीक है, तो उसको चावर कहा जाता है, ठीक है, याद रखना है इसको क्या कहा जाता है? चावर, ऑप्शन नंबर सी याद रखना है, ऑप्शन नंबर सी एकदम परफेक्ट क्वेश्चन हो गया है। अब आप लोगों का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि राजस्थान में महिला रोजगार कार्यालय की पृथक पृथक से स्थापना कहाँ की गई थी? अजमेर, जोधपुर, जयपुर, उदयपुर। ठीक है, इसका आंसर आपको क्या करना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और देखो डेली मैं कहता हूँ आप लोगों से शेयर करने के लिए, तो सभी बच्चों से मेरा निवेदन है कि प्लीज़ आप लोग सबसे पहले तो देखिए आठ पी एम पर, आठ पी एम पर आप लोग जरूर जुड़ जाया करो, पहली बात। दूसरी बात इंपॉर्टेंट, आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ते नहीं हैं क्योंकि मैं वहाँ पर आप लोगों के लिए टेस्ट, क्यूज काफ़ी चीज़ आप लोगों को देता हूँ, तो ये व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है, इस पर आप लोग हमें एसएमएस कर देना व्हाट्सएप पर, हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में भी जोड़ देंगे। और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में Sanskar Classes ऑफिशियल, तो वहाँ पर आप लोगों को जुड़ जाना, क्योंकि लड़ाई ना आप लोगों को जिताएगी, ठीक है, ये चीज़ जरूर ध्यान रखना, क्योंकि अब की बार बीएसटीसी में सिलेक्शन लेना है, जिससे कि मास्टर बन सकें, पीटीटी के अंदर सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत। लाइक जरूर करते जाएगा, सब्सक्राइब जरूर करते जाएगा और अपने मित्रों को शेयर करते जरूर जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।